नमस्कार खबर उत्राखेन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ भावनत्रपाथी रुख करेंगे प्रदेश के तमाम बड़ी खबरों की ओर बीजेपी लोगसवा चुनाव को लेकर पांचों सीटों पर जीत के बड़े दावे कर रही है हाला कि प्रदेश में 2019 के मुकाबले इस बार मतदान प्रतिशत कम हुआ है अब देखने वाली बात ये होगी कि बीजेपी के दावे कितने सच साबित होते हैं इस पर पूर मुख्यमंत्री कॉंग्रस के वरिष्ट नेता हरी श्रावत का कहना है कि ये तो जनता खुद बता रही है क्योंकि राज में पहले ही मतदान का प्रतिशत कम है वहीं उन्होंने कहा कि इस बार बीजेपी पांचों सीटों पर खत्रे में है अच्छा तुम चार्शों के पार तुमारा दूर करेंगे हम आंकार कर देंगे तुमको तड़ी पार कर दिया सत्ता के तड़ी पार हूँ बीजेपी ने कॉंग्रस के चुनावी घोशनापत्स को महिला और बहु संख्यक विरोधी बताया है इससे लेकर उत्राखन के पूर्मो के मंतरी हरी श्रावत ने कहा कि बीजेपी का ये महिला विरोधी इसलिए लगती है क्योंकि कॉंग्रस ने कहा है कि अगर उनकी सरकार बनती है तो हर साल एक लाख रुपए महिलाओं के खातों में डालेंगे इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमारा गोशना पत्र कहता है क्यांगनबाडी और महिला स्वयम सहाइता समो के मांदे को दुगना करेंगे कॉंग्रिस के घोशना पत्र जारी होने के बाद लगतार बीजेपी कॉंग्रिस के घोशना पत्र पर सवाल उठा रही है इसक्रम में पूर मुख्यमंती हरीश रावत ने घोशना पत्र को लेकर कहा है कि बीजेपी को ये घोशना पत्र इसलिए महिला विरोधी लगता है क्योंकि इसमें आंगन बारी के मांदेव को दो गुना करने की बात कही गई है लोगसवा चुनाव से पहले सियासी बानबाजियों का दौर लगातार जारी है जहां एक तरफ बीजेपी कॉंग्रेस के घोशना पत्र को लेकर मुखर है तो वहीं कॉंग्रेस भी पलटवार करने में कोई कमी नहीं छोड़ रही है दौर कि हम सक्तमा आएंगे तो हम आम परिवार की जो सबसे बड़ी महिला है उसका खाता खुलिवाएंगे उसमें हर साल ही लाग होते है मतलब हर वहले रगवत साठे आठ से जार हुटिया उसके खाते में लाग रहे हैं प्रदेश में लग रहे ही वनागनी को लेकर अब कॉंग्रेस विधायक सुमित हिदेश राज़ सरकार पर हमलावर हो गए हैं बताया जा रहा है कि किस वन विभा की तरफ से जारी किया गया तोल फ्री नमबर विधायक के बार बार मिलाने के बाद भी बन दाया जिस पर विधायक सुमित रिदेश ने कड़ी नाराज़गी जताते हुए कहा कि परितन पर वनागनी का बड़ा असर पड़ रहा है बावजूद इसके सरकार सोई हुई है और वन संपदा लगातार नस्ट हो रही है बढ़ते तापान के साथ लगातार वनों में आग लग रही है जिसको लेकर विधायक सुमित रिदेश का बयान सामने आया है उन्होंने इसको लेकर राजसरकार पर निशाना साधा है उनका कहना है कि वनागनी की घटनाएं बढ़ती जा रही है इसके बावजूद राजसरकार सो रही है जंगलों में आग लगने से परिटन पर असर पड़ रहा है इसके साथ ही पर्यावरन को नुकसान हो रहा है तो वहीं वन संपदा भी खत्रे में है इसके बाद भी राजसरकार कोई थोस कदम नहीं उठा रही अभी अप्रेल भी समाप्त नहीं हुआ है तो भयावी स्थिति उत्पन होने वाली है मई और जून के महिने में क्या हाल होगा वैसे ही हिंपात क्योंकि इस बारी इतना कम हुआ है जल्स रोत वैसी सूखे हुए है तो इस बारी सूखा होने का बहुत भारी अंदेश हो और यह जो फॉरिस्ट फायर्स है जंगल में जो आग लग रही है इससे बहुत बड़ा कश्ट लोगों को भी हो रहा है यह मैंने तीन बारी आपके सामने अभी मिला है स्विच ओफ है लोगसवा चुनाव में प्रदेश में संपन होने के बाद बीजेपी में बयान बाजी का दौर जारी हो गया है गर्वाल संसदी सीट से टिकेट की दावेदारी कर रहे राज्ट बागवानी बोड के अध्यक जो लगातार विधान सबा से लेकर लोगसवा चुनाव मेदान में अपना दमखम दिखा चुके हैं। कॉंग्रिस की जला अध्यक्ष विनोद नेगी ने कहा है कि अब बीजेपी के ही निता अब अपनी ही सरकार के खिराफ लगातार बोलने लगे हैं। अब बीजेपी के वरिष नेताओं को लगने लगा है कि सरकार द्वारा पिछले दस सालों में कुछ नहीं किया गया। जब कुझी भाई कुझी विहारी नेगी जी आंदोलन कर रहते हैं। अठारा वरस के उमर में मैं पिहार जेल चला गया उत्राखन राज्या आंदोलन के लिए। और तब से आज दिन तक मैं लगाता पार्टी में भाटपा में कारे कर रहा हूं। मैंने देखा कि चुनाओं में बहुत लोग चैलेंज फेंक रहे हैं, चैलेंज दे रहे हैं। तो मैंने इस वाटपा का करता हूं। तो मैं एक ही पार्टी ने सभी पार्टी के नेताओं को चैलेंज दे रहा हूं। कि अगर अपने ब्यक्तिगत परियासों से अपने ब्यक्तिगत संसादनों से अगर किसी भी पार्टी के नेता ने इस उत्राखन के लिए मुझसे ज्यादा काम क्या हो तो अब मैं बिर्द हो चुका हूं मैं चाहता हूं कि कोई मुझे कह दे कि हमने तुम से ज्यादा काम क्या तो मैं आधर सहीच समझूगा कि मेरा पाहर के लिए कुछ काम नहीं है मेरे से भी बहुत लोग हैं जिन्नोंने ज्यादा काम किया तो मैं अपने घर बैठ जाओंगा अगर किसी जमीनी कारे करताने पार्टी की रहतने बहुत काम किया है तो निशी दरूब से पार्टी का भी होता है कि उनको आगे बढ़ाएं लेकिन बिरिन्दर जियाल जी का भी आपने देखा गए कि पूरू में नाम भी चल रहा था कि जो है सांसत गरवाल परत्यास की वो भी हो सकते हैं भाजपा से आप खेर जो भी हुआ आप समझ सकते हैं कि जो है बाजपा में जो है कुछ ऐसा भी हो जाता है कि जो है पुछ पार्टी का अपना परसनल मामला है और उसमें हम लोग ज्यादा बोलना नहीं चाहते लेकिन ये है कि निशित रूप से बिरिन्दर जियाल जी का पीड़ा तो चल गी हुई है कहीं नहीं कहीं उनको भी दरड़ है कि जो है अपार्टी में इतने साथ दिये एक काम गिया तो उनको भी समान मिलना चाहिए था और मिलना भी चाहिए था अलमोडा में युवा कल्यान विभा की तरफ से बनाये गया हेल्फ फिटनेस सेंटर बच्चों के लिए खतरा बना हुआ है यहां ग्रामीरों का रोप है कि इस हेल्फ फिटनेस सेंटर के आसपास कोई भी सुरक्षा दिवार या जाली नहीं लगाई गई है जिससे वहां से गिरने का डर बना रहता है बतादे कि सरकार के देश पर ग्राम पंचायतों में युवाओं के लिए हेल्फ फिटनेस सेंटर ओपन जिम खोले गए है लेकिन कई जगह ओपन जिम सवालों के घेरे में है और वहीं पर नदीग में स्कूल है बच्चे भी हां पर खेलने के लिए आते हैं और कभी भी कोई बढ़ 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 हासा हो सकता है इसना पर गाई गिरगी तो लगभा उसको पांच दिन के बाद इसको रेस्कूल किया गया गया जब दाएं बाएं फॉन खुमाए गए जिला पर्शारषन के और नगरपर्शारषन को बताया गया पांच दिन के रस्केश के शिवाजन अगर में गाये की हत्या करने वाले आरोपी की गिरफतारी को लेकर बहातिय जनताय यूवा मोर्चा के कारіकरता बढ़क गयई कारिकरताओं ने कोतवाली में पुलिस को ग्यापन देकर आरोपी को जल्ट से जल्ट गिरफ़तार करने के माँगी साथ ही माँग पूरी नहीं होने पर कारिकरताओं ने पुलिस को आंदोलन करने की चेथाव्डी दी है शुक्रवार को भारते जनता युवा मोर्चा के कारिकरता रिशिकेश को तवाली पहुँचे जहां कारिकरताओं ने SSI उत्तम रमोला को एक ग्यापन सौपा बतादे के शिवाजी नगर में नारायन सुरूब रहमचारी की गौशाला है उसकी एक गाय पर धनवी प्रजापती नाम के व्यक्ति ने अपने परीजनों के साथ मिलकर इटों से हमला किया था जिससे उसकी मौत हो गई थी खबर इशिकेश से है जहां गौह हत्या को लेकर भाजियूमू के कारिकरताओं में आकरोश है जिसको लेकर उन्होंने पुलिस को एक ग्यापन भी सौपा है इतना ही नहीं उन्होंने कहा है कि अगर जल्द कारवाई नहीं की गई तो वो उगरा अंदोलन करेंगे भाजियूमे कारकरताओं ने आरोपियों को पकड़ने की मांग उठाई है लालकुआ के आबादी वाले शेत्र में सिर्थ स्लीपर फैक्टरी में देराथ फिर से विशालकाय भालू के आने पर शेत्र में हरकंप मच गया दरसल बीते मंगलवार को आईडी पीपी और स्लीपर फैक्टरी के बीच से वन विभाग की तरफ से भालू को रेस्क्यू कर जंगल में पहुँच आगया था जिसके बाद भालू फिर देराथ पानी की तलाश में स्लीपर फैक्टरी में पहुँच गया वहीं घटना की सूचना वन विभाग को दी गई और मौके पर तराई पूरवी वन प्रभाग के प्रभागिये वन अधिकारी हिमानशु बांगरी SDO अनिल जोशी गौला रेंज के वन शेत्र अधिकारी चंदन सिंग अधिकारी सहिद पशू चिकित्सक भी मौके पर पहुँचे और रेस्क्यू टीम के प्रस्रिक्षत सदस्य भी मौदूद रहे खबर लालकुआ से है जहां भालू के आने से शेत्र में हरकंप मच गया आपको बता दे किससे पहले भी भालू शेत्र में आया था जिसके बाद वन विभाग की तीम ने उसे रेस्क्यू कर दोबारा जंगल की ओर छोड़ दिया था लेकिन एक बार फिर पानी की तलाश में भालू स्लीपर फैक्टरी के पास आ गया जिसके बाद इलाके में हरकंप मच गया मामले की सुचना वन विभाग को दी गई जिसके बाद वन विभाग की तीम मौके पर पहुंची कि यहां पर टीम को मूव करा दिये गए और हमारी जो वेटनरी जो टीम है वो भी मूव कर गई है और जल्द यहां पहुंच जाएगी और पहुंच जाती है तो फिर इसको रस्व करने का प्लैन किया जाएगा और रस्ति किया जाएगा जैसे जैसे बदलते मौसम में गर्मी का प्रभाव पढ़ता जा रहा है वैसे ही नगर श्रेत में बढ़ते मच्चरों के प्रकोब के चलते संख्रामक बिमारिया पैर पसारती जा रही है इस बदलते मौसम में डाइरिया जैसी संक्रामक बिमारिया पूरी तरह पैर पसारती नजर आ रही है शहर के सरकारी चिकित साले हो या प्राइवेट चिकित साले सभी पर पीड़तों की लंबी कतार लगी है सरकारी स्वास्त महकमा पूरी तरह अलर्ट होने का दावा कर रहा है लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही बया कर रही है जस्पूर सामुदाइक स्वास्त केंद में उल्टी दस्त जैसी भयंकर बिमारियों को रोकने के लिए कुछ दवाईयों का अभाव नज़र आया अगर बाहर का कुछ ठाना फिर्टर है या खादी विया में खाते बीते हैं तो साब्धानी बढ़ते हैं कोई ऐसी कच्छी या पानी वाली ऐसी चीज़े ना खाएं इससे इफेक्सर खैल सकता है मच्चों को भी खासकर पानी उगाल कर दें और जो भी सलाज या इस तरी की तीज़े हैं वो ना खिए साथ ही पानी ऐसे जो पानी रादफल है वो खाते रहें जिससे की बाड़ी में पानी की कभीना खाएं यावाजय होती है उडायरिया सब्चों में होती हैं प्रैपर ठीए वह रहे है और टैन भूज अलेरिया अिस सम्देंज होती है में और लूज लगने की कारण जो भी पोछ़एं प्रम पर दूछ़ा है गर्मिया शुरू होते ही नैनिता समेद कुवाओं भर के जंगलों में आग लगने की घटनाओं में तेजी से बढ़ उत्री हो रही है नैनिताल के लादिया खान, जेली कोट, मंगोली, खुर्पाताल, देवी धुरा, भवानी, भीम दाल, मुक्तेश्वर समेद आसपास के जंगलों में इन दिनों भीशन आग लगी है जिससे अमूल्य वन संपदा जल कर खाक हो रही है तो वहीं दूसरी ओर वायू मंडल और इंसानों के स्वास पर भी बुरा असर पड़ रहा है जंगल आग उगल रहे हैं वनागनी के कारण चारों तरफ धुआ चाया हुआ है जिससे हवा में पी-एम 2.5 के स्तर में करीब 5 गुना बढ़ोतरी हो गई है हमारे दवरा वनागनी पर नियंतरन करने के पूरे प्रियास किये जा रहे हैं जैसे ही हमको फायर अलर्ट्स प्राप्त होते हैं तदकाल वनशेत्रादीकारियों को सुचित किया जाता है वनशेत्रादीकारियों तदकाल मौके पर स्टाफ के साथ फायर वाचरों को भीजा जाता है और वनाःगनी पर नियंटरन किया जाता है और इसके अलावा हम लोग लगातार fard linther की सफाई कर रहे हैं आपने शेतरों में तो fire alert darauf होते ही ऑचिसे लिए और वनाःगनी को कंट्रोल करके हैं हमारे कहीं पर ऐसी रोड साइट कोई फायर हो रही है तो हमारे द्वारा एंडियारेप को भी सुचिप किया जा रहा है। उत्राखन में जंगलों में आग लगने का सिलसला निरंतर जारी है। तमाम कोशिशों के वावजूद वन विभाग आग को रोकने में सफल नहीं हो पा रहा। बीते दिनों जंगलों में लगने वाली आग को लेकर मुख्युमंती ने भी वन विभाग को निर्देश चारी किये। उसके बाद वन विभाग प्रमुख वन संगरक्षत निशान्त वर्मा ने बताया कि जंगलों में आग को रोकने के लिए अधिकारियों के साथ बैठक की जा रही है। की कारवाई के लिए निर्देश दिये गए हैं अभी हमारे जो प्रभागिय वनादिकारी हैं वो अलग लस्तर पे जो है जितने भी विभाग के लाइन डिपार्टमेंट्स के करमचारी हैं उनके साथ उन्हें जागरों करना उनसे सेयोग लेने की बात कहना कही भी वनागन दस मई से उत्राखन में शुरू होने वाली चार धाम यात्रा को लेकर शद्धालू में भारी उत्सा है चारो धामों के लिए अब तक 15 लाग से जादा शद्धालू ने अपना पंजी करन करा लिया है आपको बता दे कि पिछले 11 दिन में 15,12,1993 शद्धालू अपना पंज पंजी करन करा चुके हैं जिसमें से अब तक गंगोत्री के लिए 2,47,901 यमनोत्री के लिए 2,53,83 केदार नाथ के लिए 5,21,052 और बदरी नाथ के लिए 4,36,88 तीर्थ यात्यों ने अपना पंजी करन कराया है इसके साथ ही हेमकुन साहिप के लिए 23,479 यात्रियों ने प पिछले साल 54,82 लाग शद्धालू पहुंचे थे चार धाम यात्रा संचालित करने वाली सयूंक्त रोटेशन व्यवस्ता समिती ने यात्रा पर जाने वाली बसों की लोट्री डाली जिसमें यात्रा पर पहली बस यातायाद कंपनी की जाएगी इसी क्रम में 2200 बसों का अपना रंबर यात्रा मार्ग पर जाने के लिए निर्धारित हो गया है यात्रा शुरू होने के प्रथम दिन देर सो से अधिक बसों की यात्रा मार्ग पर जाने की उमीद है बतादे के सायूक्त रोटेशन विवस्था समिती ने एक होटल में यात्रा मार्ग पर जाने वाले बसों की लौट्री खोलने के लिए कारिकरम कायोजन किया गया था हमारी तैयार है पूर्ण है दिसंबर से हमारी तैयारी चारग यात्रा के लिए प्रतिक्षा में अपिते देवह वह का आज जैसे की करम निकाले जा रहे हैं कि कौन सी बस किस करम पे चलेगी और उसके बाद क्रिशा खबर इशीकेशते हैं जहां हुँआं सारों शधालोंने गाडुगड़ा के दर्शन के गाडुगड़ा के दर्शन के लिए हजारों शधालों की भीए धयम मिशाला में पहुँची लगतार श्रधालू दर्शन करने के आगे शीर जुका कर भगवान श्री बदरी नारायन का आशिरवात प्राथ करने में लगे हैं। मिरानी और सुहागिन महिलाएं अपने हाथों से तिल का तेल निकालती हैं जिसे पारंपरिक रिवास के अनुसार चांदी की कलश में भरा जाता है। तस्वीर रिशिकेश से हैं जहां कारिफियम को लेकर भक्तों की भारी भीर उमर पड़ी। भगवान बत्रिविशाल की तेल कलस्यात्रा है। जब कपाट खुलेगा और छे मेने भगवान की निक्ते प्रती महाविशेक पूजा होगी। तो उस पूजा में इस गाड़ु घड़ा में भरा हुआ जो तिल का तेल है उस महाविशेक पूजा में भगवान बत्री मिशाल की पूजा में यही तेल प्रियुक्त होगा कॉंग्रेस के नेता लगातार बीजेपी जोईन कर रही है ऐसे में बीजेपी प्रदेश प्रवक्ता सुनीता विद्यार्थी का बयान सामने आया है उन्होंने बीजेपी में लगातार कॉंग्रेस के नेताओं के शामिल होने पर कहा कि परिवार जितना बड़ा होगा उतना ही अच्छा होगा रास्ट के लिए कारिकर सकेंगे तो वही कॉंग्रिस प्रवक्ता शीशपाल भिस्ट ने कहा कि बीजेपी लगातार दावा कर रही है कि वो देश की सबसे बड़ी राजनी तिक पाती है लेकिन उनके पास नेता और कारिकरताओं का भाव है चुनाव के लिए दूसरे दलों के नेताओं के भरोसे रहना पड़ता है अब जब आप विपरीत विचार धारा के अधी संख्य नेताओं को अपनी पाटे में सामिल करवाएंगे तो फिर तालमिल कैसे बनेगा अब टीरी में आप देखें जिस तरीके से भाजपा के दो नेताओं में सिर्फ फुटोबल चल रही है लेटर बम का खेल समके सामने आ रहा है बिल्कुल नहीं देखे परिवार जितना बड़ा हो उतना अच्छा है और भाजपा क्या भारतिय संस्कृती ये रही है कि हम बड़े परिवार में अपनी जो खुशी हैं उनको हमेशा देखते हैं तो नुकलियर होना हमारी संस्कृती ये नहीं रही है तो भाजपा का जितना बड़ा परिवार होगा उतना जादा हर चीज का विस्तार होगा और राष्ट्र में हमें काम करने का उतना जादा मौका है चार धाम की यात्रा उत्राखंड और पहाडों पर बसे लोगों के लिए आएका मुख्यस रोत है ऐसे में चुनाव के बीच विवस्ता को लेकर बीजेपी के प्रदेश वरवक्ता सुनीता विद्यार्थी ने कहा कि सारी सुवधाओं की बारीकी से जाच की जा रही है सरकार के और से भी सारी विवस्ताओं को दुरुस्त कर लिया गया है हमारे यहां हो दिया और हम फर्वरी से उसकी त्यारी करना शुरू कर देते हैं अभी अप्रील चल रहा है और अप्रील आते हैं आप देख रहे हैं कि हमने सभी सुविधाईं जो भाझे मूल भोथ सुविधा आचाए परिवन है परियेटन है स्वास्ते है सबी 70 विभागों के अधिकारीयों के साथ में मिलकर सबीसुज़ाओं को हमने सुरिशित कर लिया है हमारी सरकार की सरुकार की सर्कार की सर्भी क्यारियां तुरुस्त हैं सबी श्रधालू आएं और जादा से जादा दर्शन करके पुर्ण welding लाब ले कि इससे जादा भी शदालू आ सकते हैं तो उसके लिए सरकार की तरफ से अपनी त्यारियां की कर ली गई है देहरादोन के कॉंग्रस मुख्याले में प्रदेश अध्यक्ष करन माहरा के दक्षता में बैठक की गई बैठक में कॉंग्रस महानगर के लोग भी शामिल हुए इस दोरान निकाय चुनाव और उसकी तैयारी को लेकर भी चर्चा की गई प्रदेश अध्यक्ष करन माहरा ने कहा कि प्रदेश में भी लोगसबा चुनाव में विभेन बूधों के लिस्ट से नाम गायब होना दूसरे वर्डों के बूधों पर वोट डालना जैसी गरबडियां सामने आई थी इसके साथ ही अगामी निकाय चुनाव के लिए आरक्षन तैय ना होना वो बिसी वर्ड की कुछ दिक्कतों पर भी चर्चा की गई और जल्द ही इन सभी शिकायतों और सुझावों को जिला अधिकारी को भेजा जाएगा अप्चारिक हमारी चर्चा थी महानगर पालिका के काफी लोग आज पी सी सी में थे और उन लोगों ने का कि हमको अगला चुनाओ क्योंकि वो लिस्ते बनने लगे उसमें चर्चा थी और किस तरीके से वोर्ड में गड़बडिया हुई हैं लोगों के नाम गायब हुए हैं दूसरे वोर्ड के लोगों के नाम दूसरे वोर्ड में डाले गए हैं और कहीं कहीं मैं देख रहा हूंगी भवन के नंबर नहीं डाले गए हैं जिससे बहुत बड़ा गड़बर लग रहा है अभी तक जो है जो अरक्षन है उसकी घोशना नहीं हुई है फिलहाल के लिए बस इतना ही जल्द हाजिरोंगे नई अब्डेट्स के साथ नमस्कार